हेलो हाय नमस्कार, मैं आपका सूरज सर स्वागत करता हूं आज की सेशन में। और आज हम आपको बताएंगे कि NIOS से ट्वेल्थ करने के बाद क्या आप घर से ही, जैसे NIOS के एग्जाम आपने केवल एग्जाम देने गए थे, कहीं नहीं जाना पड़ा, क्या ऐसा कोई सिस्टम है जिससे हम ग्रेजुएशन कंप्लीट कर सकते हैं, यानी हम अपना काम भी करते रहें और हमारा ग्रेजुएशन है ना या उसके आगे का एजुकेशन सारा पूरा हो जाए। तो इसलिए मैंने यहाँ पर हमने दिखा हुआ है कि जो NIOS 12th पास स्टूडेंट है वो ग्रेजुएशन कैसे करें। ये सबसे बड़ा एक क्वेश्चन मार्क होता है कि फिर आ, क्या कॉलेज अगर हम नहीं करना चाहते हैं तो क्या कॉलेज हम मतलब कंपलसरी है, जाना ही पड़ेगा, एडमिशन लेना ही पड़ेगा, तो दिक्कत वाली बात है। तो आपको घबराने वाली कोई बात नहीं है। हमारे देश में जैसे NIOS आपका टेंथ और ट्वेल्थ का डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम देता है, यानी कि आपका ओपन एजुकेशन है, इसमें आप अपना काम करते हुए टेंथ और ट्वेल्थ कर सकते हैं। ठीक वैसे ही IGNOU, Indira Gandhi open university, national university जो है इग्नू का, वो आपको प्रोवाइड करता है पूरा प्रोग्राम जिसमें आप घर बैठे केवल तैयारी कर सकते हैं और केवल एग्जाम आपको देना है जाके, मतलब आपको कोई लफड़ा नहीं है, कोई कॉलेजेस के चक्कर नहीं काटना, कहीं कुछ नहीं जाना। जैसे NIOS में घर से ही एडमिशन हो जाता है, वैसे ही आप किसी साइबर कैफे से या हमारी टीम की हेल्प से आप ग्रेजुएशन के लिए या उसके आगे के एजुकेशन के लिए आप इग्नू में जा सकते हैं और इग्नू में जाकर अपने इस क्वालिफिकेशन को और अच्छा कर सकते हैं। अब आपके मन में सवाल आएगा कि क्या इग्नू की वैल्यू है। एक पल के लिए NIOS के लोग तो फिर भी सस्पेंस में डालते हैं, पर अगर आप जिनसे भी पूछोगे इग्नू के बारे में कोई कुछ नहीं बोलेगा, क्योंकि इग्नू इंटरनेशनल लेवल पर, हालांकि NIOS भी है, इग्नू इंटरनेशनल लेवल पर है। थोड़ा मैं आपको जानकारी दे देता हूँ इग्नू का क्या कुछ हिसाब किताब है। इग्नू में सिस्टमेटिक तरीका क्या होता है, अगर मैं इग्नू में आऊँ यहाँ पे, इसमें साल में दो बार एग्जाम होता है। मैं पूरा डिटेल बताऊंगा इसमें कैसे क्या होता है। साल में दो बार एग्जाम इसका होता है, बट हम इसमें थोड़ा देख लेते हैं आ, इसमें क्या क्या अबाउट अस में देख लेते हैं कि भाई इसमें क्या क्या आप जानते हैं। तो देखिए ये एक्ट एक लाया गया था 1985 में, उसके बाद जो है ये चीज़ें लाई गई और 1987 से वहाँ डिप्लोमा और डिप्लोमा डिस्टेंस एजुकेशन को दिया गया। आज की डेट में तो काफ़ी ज़्यादा है। इसमें आप देखेंगे तो साफ साफ इसमें लिखा हुआ है यहाँ पे कि इनके पास जो अभी तक aspirants of over three million students हैं इंडिया में, और अगर आप देखेंगे इंडिया में तो ऐसे 21 स्कूल हैं जो स्टडीज जहाँ पर एग्जाम वगैरह कंडक्ट कराते हैं। इनका नेटवर्क जो है 67 रीजनल सेंटर का है और इनका सपोर्ट सेंटर 2667 है। 29 ओवरसीज पार्टनर इंस्टीट्यूशंस हैं जो बाहर में हैं, मतलब बाहर का 228 सर्टिफिकेट ये देते हैं, डिप्लोमा हो गया, डिग्री हो गया, डॉक्टर प्रोग्राम हो गया, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिलता है, जो भी चीज़ है, मतलब मैं आपको एक ट्रस्ट के लिए केवल बता रहा हूँ यहाँ पे।
अगर मैं इनके प्रोग्राम्स पर आऊँ यहाँ पे, ठीक है ना, नीचे आ जाता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ इनके ऑनलाइन प्रोग्राम के बारे में कि ऐसे कौन कौन से ऑनलाइन प्रोग्राम देते हैं। देखिए यहाँ आप मास्टर कर सकते हैं, बैचलर यानी कि ग्रेजुएशन अपना कंप्लीट कर सकते हैं, डिप्लोमा भी किया सकता है, या फिर अगर आप किसी पार्टिकुलर सब्जेक्ट में सर्टिफिकेट केवल चाहते हैं, जैसे कि मान के चलिए यहाँ पर लिखा हुआ है संस्कृत का मास्टर ऑफ आर्ट्स वगैरह हो गया ना, आर्ट मास्टर हो गया ना, यहाँ पे आप इस पे आ जाइए। जैसे कि देखिए सर्टिफिकेट इन फ्रेंच लैंग्वेज, आपने फ्रेंच लैंग्वेज अपना पढ़ाई किया, एग्जाम दिया तो आपको एक सर्टिफिकेट मिल गया जी कि आप फ्रेंच लैंग्वेज में एक्सपर्ट हैं, मतलब आपने इसको क्वालिफाई किया ऐसे करके। ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर इसका एग्जाम कैसे कंडक्ट होता है, कितनी बार होता है, वो मैं आपको बता देता हूँ। तो अगर मैं यहाँ पर अगर अनाउंसमेंट पे जाऊँ, यहाँ पे तो अनाउंसमेंट पे जाऊँगा तो देखिए कुछ चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। जैसे यहाँ लिखा हुआ है डाउनलोड हॉल टिकट दिसंबर 2023, यानी कि एक एग्जाम इसका सर्दी में होता है, दिसंबर में होता है। और दूसरा देखिए यहाँ लिखा हुआ है 2023 जून, यानी एक जून में होता है यहाँ पर। तो इनका भी असाइनमेंट होता है, आ, जैसे सिंपल बहुत मिलता जुलता है एनआईओएस से, आपको ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होगा। तो उसमें सिंपल एक इनका भी असाइनमेंट है, वो आपको या तो सॉल्व कीजिए या फिर जैसे भी किसी से बनवा लीजिए और उसको वहाँ पर जाके जमा करना होता है। लेटेस्ट का मुझे नहीं पता ऑनलाइन लेते कि नहीं लेते हैं, बट इतना मुझे पता है कि ऑफलाइन जाके वहाँ पर देना पड़ता है, जो भी आपने सेलेक्ट करते हैं, जो आपका सेंटर होता है वहाँ पे। और एग्जाम इनका होता है, एग्जाम दे सकते हैं। एग्जाम की बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी है इनकी, एग्जाम की इतनी फ्लेक्सिबिलिटी है कि मान लीजिए जैसे कि आप जून में एग्जाम दिए और किसी वजह से जो है आप उस एग्जाम को क्लियर नहीं कर पाते हैं, तो ऐसे कंडीशन में आप दिसंबर में एग्जाम दे सकते हैं। क्या छोड़िए, दिसंबर के अलावा जो अगला आएगा उसमें भी आप दे सकते हैं। मतलब फर्स्ट ईयर में कोई प्रॉब्लम आता है तो सेकेंड ईयर का एग्जाम चलता रहेगा आपका, और साथ में फर्स्ट ईयर का जो पीछे का एग्जाम था वो भी आप दे सकते हैं। ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको ध्यान देनी है यहाँ पे कि आपको ऐसा होता है, कई बार होता है, मतलब जानबूझ के कौन चाहेगा कि हम बार बार हो जाए, लेकिन बहुत मौका देता है यहाँ भी आपको कि आप पास हो जाएं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं होती है। फ़ी वगैरह ज़्यादा नहीं है, आ, मतलब ये समझिए कि कहीं कहीं चार हज़ार में हो जाता है, कहीं तीन हज़ार में हो जाता है, कई बार पाँच हज़ार भी लगता है। और डिपेंड करता है कि आपका सब्जेक्ट क्या है, आप कैसे ले रहे हैं, कितना ले रहे हैं, किस हिसाब से जाता है। एग्जाम फ़ी वगैरह भी उसका डेढ़ हज़ार रुपये, डेढ़ दो हज़ार रुपये के आसपास में ऐसा होता है यहाँ पे। और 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 मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे ऐसी चीज़ दिखाता हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पर इनका रिफंडेबल पॉलिसी वगैरह था, ये चीज़ें लिखा था कि अगर आपने ADMISSION ले लिया है और आप चाहते हैं कि भाई रिफंड वगैरह हो जाए तो क्या उसका सिस्टम। एक और बैक, ये देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ें न्यू रजिस्ट्रेशन को लेकर है। यहाँ पर है आपका, यहाँ पर जो है एक रजिस्टर यूजर नेम पासवर्ड बनाना पड़ता है। यहाँ पर कुछ चीज़ें मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पर कंफर्मेशन के क्या होता है यहाँ पर, ठीक है। बिफोर कंफर्मेशन हम क्या कर सकते हैं।
ठीक, अब देखिए यहाँ पर लिखा है registration fee, cancellation of admission and refund of fee का क्या हिसाब किताब, ये भी आप जान लीजिए थोड़ा सा यहाँ पे। तो इसमें देखिए लिखा हुआ है बिफोर कंफर्मेशन ऑफ एडमिशन, यानी full programme fee paid shall be refunded after confirmation of admission, ठीक है ना। अब यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है कैसे भाई, यहाँ तो लिखा हुआ है यहाँ पर कि before confirmation admission full programme fee पूरा का पूरा आपका हो जाएगा अगर कंफर्म नहीं हुआ है, और जितना पैसा आपने दिया है तो पूरा का पूरा आपको वापस कर देगा। लेकिन अगर कंफर्म हो जाता है और फिर आपका मन नहीं करता है तो within fifteen days of confirmation of admission, confirm हुआ है पंद्रह दिन के अंदर आप चाहें तो रिफंड कर सकते हैं, पाँच सौ रुपया कट जाएगा, बाकी रिफंड हो जाएगा। उसी तरीके से अगर आप सोलह से नब्बे यानी तीन महीने के अंदर में लेते हैं यहाँ पे, तो आपका इसमें से जो भी आपने प्रोग्राम का फी दिया है उसमें हज़ार रुपया माइनस हो जाएगा। और अगर आप नाइन्टी डेज से ऊपर चले जाएंगे तो यहाँ पर कोई रिफंड आपका नहीं होगा। यहाँ पे बहुत ही अच्छी है, इसमें बुक्स वगैरह आपके घर तक आता है। एनआईएस में तो कई बार इशू होता है कि बुक नहीं आ रहा, पर इग्नू में तो पूरा बुक आपके पास आता है, प्रॉपर तरीके से इनका एग्जाम होता है, बहुत अच्छे से कंडक्ट होता है, इसकी पूरी वैल्यू है, एवरीथिंग सब कुछ यहाँ पर है। आप यहाँ से Graduation कर सकते हैं, पोस्ट Graduation कर सकते हैं, कुछ भी जो चाहे वो कर सकते हैं। मतलब आप जितना पढ़ सकते हैं पढ़िए, मेहनत कर सकते हैं कीजिए, कोई बॉन्डेज नो बॉन्डेज, आप जहां तक जा सकते हैं जाइए। भारत में बहुत अच्छी सिस्टम, एक तो एनआईएस जो कि मुझे बहुत अच्छा लगता है, इग्नू, ठीक है ना। तो उम्मीद करते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन, ये आज का जो अपडेट है वो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा। बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं जिनके मन में आ रहा होगा कैसे कैसे क्या करना है नहीं करना, उनको क्लियर हो गया होगा। इनमें कोई भी दिक्कत आपको आता है आप मुझे कांटेक्ट कीजिए। इसका भी जैसे हम एनआईएस में रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, हम यहाँ भी आपका सारा काम करके देंगे, आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, सारा गाइड करेंगे आपको, क्योंकि मैं पर्सनली इस चीज़ को जानता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने भी इसमें कुछ एग्जाम दिए हैं इग्नू में, तो मुझे भी पता है यहाँ इसमें क्या सिस्टम वगैरह होता है, कैसे क्या जाते हैं। तो मेरे पास भी बुक्स वगैरह आते थे, तो बहुत ही बढ़िया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसलिए आप घबराइए नहीं। बिल्कुल ट्रायल मोड कोई नहीं है यहाँ पे, बिल्कुल फैक्ट बता रहा हूँ जो होता है, ठीक है। इसी के साथ आज वीडियो को यहीं पर बाइंड अप करेंगे, मिलेंगे नए कंटेंट नए अपडेट के साथ में। चैनल को अभी तक आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो बड़ा दुख होता है कि इतने व्यूज आते हैं और उन व्यूज में केवल फिफ्टी परसेंट लोग ही चैनल को सब्सक्राइब करते हैं। तो कई बार मैं सोचता हूं कि जो अंगूठा होता है क्या वो सब्सक्राइब के बेल आइकन तक पहुंचने में इतना कष्टदायक होता है कि आपका एक, एक क्लिक तक नहीं कर पाते हैं आप। अगर आप एक क्लिक करेंगे तो इससे फ़ायदा क्या होगा? देखिए फ़ायदा ये होगा कि ये यूट्यूब का एक एल्गोरिथम होता है, हमारा चैनल वो एल्गोरिथम में जाएगा, तो जैसे आपके पास हमारे चैनल से अच्छी अच्छी जानकारी मिलती है तो बाकी स्टूडेंट भी उस लाभ को ले पाएंगे ना। नहीं तो बहुत सारे बच्चे मिसगाइड होते रहते हैं। जैसे आपको लगता है कि आप बहुत अच्छा हो गया जानकारी लेकर मजा आ गया, आप टेंशन फ्री हो गए, तो और को भी तो टेंशन फ्री होने दीजिए। चलिए इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देंगे, मिलेंगे नए कंटेंट नए अपडेट के साथ में। तब तक ऐसे ही हंसते खिलखिलाते मुस्कुराते रहिए। Thank you, wish you all the best.